आज मैं आपको हिमाचल प्रदेश के टॉप 1000 क्वेश्चंस का पार्ट सिक्स करवाऊंगा। जिसने पहले पांच पार्ट नहीं देखे, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से वीडियो को ज़रूर चेक करें। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले का क्षेत्रफल सबसे अधिक है? तो वो है लाहौल स्पीति का। और सबसे कम पूछा जाए तो वो होगा हमीरपुर का। कुल्लू रियासत के किस शासक ने कुल्लू में रघुनाथ जी की मूर्ति की स्थापना की थी? तो वो की थी जगत सिंह ने। कभी क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जाता है कि कुल्लू जिले का या कुल्लू रियासत का सबसे शक्तिशाली राजा कौन थे? तो वो थे जगत सिंह। और सोलह ईस्वी में इन्होंने रघुनाथ जी की मूर्ति की स्थापना की और सोलह ईस्वी में दामोदर दास ने रघुनाथ जी की मूर्ति लाए थे अयोध्या से। कसोल गर्म पानी का चश्मा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो वो कुल्लू जिले में है। सूरजताल झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो वो लाहौल स्पीति में है। और ये हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंचाई पर स्थित प्राकृतिक झील है, जो कि 4800 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। प्रसिद्ध बाला सुंदरी मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो बाला सुंदरी मंदिर सिरमौर जिले में स्थित है। शिमला का गेयटी थिएटर आम जनता को कब समर्पित किया गया था? तो वो अठारह ईस्वी में समर्पित किया गया था। गड़ासरू झील किस जिले में स्थित है? तो वो चंबा जिले में स्थित है। मैंने झीलों से संबंधित भी वीडियो बनाई है, जिसने वीडियो नहीं देखी उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से उसे ज़रूर चेक करें। शिमला आने वाला पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो वो थे लॉर्ड एम हर्स्ट। अगला क्वेश्चन है, कुल्लूत या कुल्लू रियासत का संस्थापक कौन है? तो वो है विहंग मणिपाल, जो कि अयोध्या कल्पग्राम से आए थे। भाखड़ा बांध किस वर्ष बनाया गया था? तो वो वर्ष उन्नीस ईस्वी में बनाया गया था। हिमाचल प्रदेश के किस जिले की रुमाल कला प्रसिद्ध है? तो वो चंबा जिले की रुमाल कला प्रसिद्ध है। नाहन नगर की नींव किस शासक ने रखी थी? तो नाहन नगर या नाहन शहर की नींव करम प्रकाश ने रखी थी। फुल्लेच त्यौहार किस जिले में मनाया जाता है? तो यह किन्नौर जिले में मनाया जाता है। हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो वो थे डॉक्टर यशवंत सिंह परमार। कांगड़ा जिले का मुख्य मुख्यालय कौन सा है? तो वो धर्मशाला है। हिमाचल प्रदेश में कितने राष्ट्रीय उद्यान या पार्क हैं? तो वो पांच पार्क हैं और बत्तीस वन्य जीव अभ्यारण्य है। कंदरौर का पुल किस नदी पर बना है? तो वो बना है सतलुज नदी पर। गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए गांधी जी किस वर्ष शिमला आए थे? तो वो 1931 में शिमला आए थे। हिमाचल प्रदेश में चुकंदर की खेती कहाँ पर होती है? तो वो किन्नौर जिले में होती है। लुहारा या लोहारा किस रियासत की राजधानी थी? तो वो सुकेत रियासत की राजधानी थी।
बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर किस ज़िले में स्थित है? तो वो लाहौल स्पीति में स्थित है। भेड़ व ऊन के विकास हेतु सरकारी भेड़ प्रजनन फार्म हमीरपुर किस ज़िले में किस स्थान पर है? तो वो है हमीरपुर के ताल में। शूलिनी माता मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में है? तो वह सोलन ज़िले में है। स्थानीय भाषा में हिमनद या ग्लेशियर को क्या कहा जाता है? तो वो उसे शिगड़ी कहा जाता है। रानी ताल बाग का निर्माण किसने करवाया था? तो वह शमशेर सिंह ने करवाया था। कसोल गर्म पानी का चश्मा हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है? तो वह कुल्लू ज़िले में स्थित है। सिकंदर ने किस नदी के किनारे अपने भारत आक्रमण की निशानी के रूप में स्तंभ का निर्माण करवाया था? वो करवाया था ब्यास नदी के किनारे पर। हाथीधार किस ज़िले में है? तो वह चंबा ज़िले में है। सुगौली की संधि किस किस के बीच हुई थी? तो वो ईस्ट इंडिया कंपनी और नेपाल के राजा के बीच में हुई थी। तत्ता पानी गर्म पानी का स्रोत किस ज़िले में है? तो वह मंडी ज़िले में है। अंबुजा सीमेंट फैक्ट्री हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर है? तो वो दालड़ा घाट सोलन में है। 1948 में जब हिमाचल प्रदेश बना तो कौन सा जिला क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा जिला था? तो वो था उस समय महासू। की मोनेस्ट्री कहाँ स्थित है? तो वो लाहौल स्पीति में, स्पीति ज़िले में स्थित है। सुजानपुर टिहरा के प्रसिद्ध होली मेले की शुरुआत किस राजा ने की थी? तो वो की थी संसार चंद ने। भारत में इलेक्ट्रॉनिक बसें चलाने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो वो है हिमाचल प्रदेश। सतलुज नदी हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में सर्वप्रथम प्रवेश करती है? तो वो करती है किन्नौर ज़िले में। सोलन ज़िले का नाम किस देवी के नाम पर पड़ा? तो वो शूलिनी देवी के नाम पर पड़ा। प्रसिद्ध शासक संसार चंद की मृत्यु किस वर्ष हुई? तो वो हुई थी 1823 ईस्वी में और वे कांगड़ा के शासक थे। ब्रह्मपुर में नरसिंह मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो वो त्रिभुवन रेखा देवी ने करवाया था। खीरगंगा गर्म पानी का चश्मा किस ज़िले में है? तो वो कुल्लू ज़िले में है। शिमला से भारत छोड़ो आंदोलन का संचालन किसने किया था? वो किया था राजकुमारी अमृत कौर ने। हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक अदरक उत्पादन वाला जिला कौ, कौन सा है? तो वो सिरमौर है। कियास वन्य जीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले कियास वन्य जीव अभ्यारण्य हिमाचल प्रदेश के किस ज़िले में है? तो वो कुल्लू ज़िले में है। मैंने वन्य जीव अभ्यारण्य से संबंधित वीडियो भी बनाई है, उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से उसे ज़रूर चेक करें। दस आर्य राजाओं के युद्ध दशराज का वर्णन किस हिंदू धर्म ग्रंथ में मिलता है? तो वो मिलता है ऋग्वेद में। रानी तालबाग किस कहाँ पर स्थित है? तो वो नाहन में है, जो कि सिरमौर ज़िले में है। नाडा महल का निर्माण किसने करवाया था? तो उमेद सिंह ने नाडा महल का निर्माण करवाया था।
मंडी जिले की बलह घाटी की औसतन ऊंचाई कितने मीटर पे है? तो वो 800 मीटर पे है। और हिमाचल प्रदेश की सबसे अधिक उपजाऊ घाटी है बलह घाटी, जो कि मंडी में स्थित है। कुल्लू राज्य के किस स्थान को छोटी काशी कहा जाता है? तो निरमंड को छोटी काशी कहा जाता है। वह व्यक्ति कौन है जिसने स्पीति के मठों को जला दिया था? तो वो है जोरावर सिंह। साच दर्रा कौन से जिले से में स्थित है? तो वो चंबा जिले में स्थित है। मणिमहेश झील किस जिले में है? तो वो चंबा जिले में है। हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री किस दल के थे? तो वो थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के। रावी नदी किन किन ग्लेशियर धाराओं से बनती है? तो वो बादल और तंत्रगिरी से बनती है। हिमाचल प्रदेश में सबसे अधिक लघु उद्योग इकाइयों वाला जिला कौन सा है? तो वो कांगड़ा है। अगर क्वेश्चन में पूछा जाता कि सबसे अधिक उद्योग इकाइयाँ वाला जिला, तो आता आंसर सोलन। कुल्लू अंग्रेजों के अधीन कब आया था? तो 1846 में कुल्लू अंग्रेजों के अधीन आया था और 1846 में ही लाहौल स्पीति भी कुल्लू के अंग्रेजों के अधीन आ गया था। National biological laboratory Himachal Pradesh के किस स्थान पर स्थित है? तो वो पालमपुर में स्थित है। अशोक द्वारा हिमाचल प्रदेश में पोंटा घाटी में निर्मित एक स्तूप को एक मुसलमान शासक ने दिल्ली में कहाँ स्थानांतरित किया था? तो वो क्या था? फिरोज शाह कोटला में। लामा झील जो कि चंबा जिले में है, कितने झीलों का समूह है? तो ये सात झीलों का समूह है। हिमाचल प्रदेश के सिरमौर जिले की क्यारदा दून घाटी को कौन सी नदी सींचती है? तो वो गिरी और बाटा दोनों नदियां। ताबो मठ जो कि बौद्ध धर्म से संबंधित है, यह कहाँ पर है? ये लाहौल स्पीति में है। चंबा के किस राजा ने अपनी रानियों के सती होने पर रोक लगाई थी? तो वो उमेद सिंह ने लगाई थी। गुरु गोविंद सिंह ने किस राजा के शासनकाल में सिरमौर की यात्रा की थी? तो वो की थी मेदिनी प्रकाश के शासनकाल के दौरान। हिमाचल का पूर्ण राजस्व राजत्व दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 25 जनवरी को मनाया जाता है। गुलारी नामक जोत हिमाचल प्रदेश में किस जिले में स्थित है? तो वो लाहौल स्पीति में स्थित है। पार्वती घाटी कहाँ पर है? वह कुल्लू में है। हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर अटल बिहारी वाजपेयी का निवास स्थान है? तो वह है प्रीणी मनाली में। कौन सा दर्रा लाहौल को स्पीति से अलग करता है? तो वह दर्रा है कुंजुम दर्रा। सिरमौर राज्य का अंतिम शासक कौन था? तो वो थे राजेंद्र प्रकाश। कांगड़ा किले का बीड़ विलिंग नामक या फिर बीर बिलिंग नामक स्थान किस खेल के लिए जाना जाता है? तो वो पैराग्लाइडिंग के लिए जाना जाता है। हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी जल विद्युत परियोजना कौन सी है? तो वो है पार्वती जल विद्युत परियोजना, जो कि दो हज़ार इक्यावन मेगावाट की है। हिमाचल की किस नदी को कालिंदी कहा जाता है? तो यमुना नदी को कालिंदी कहा जाता है, जो कि हिमाचल प्रदेश में सबसे कम बहती है। यह हिमाचल प्रदेश में 22 किलोमीटर का रास्ता तय करती है। हिमाचल प्रदेश की किस नदी को पार करने में सिकंदर असफल रहा था? तो यह ब्यास नदी को पार करने में असफल रहा था।
चंद्र और भागा नदियां किस स्थान पर मिलकर चिनाब नदी का निर्माण करती है? तो वह तांडी नामक स्थान पर मिलकर चिनाब नदी का निर्माण करती है। नीरथ का सुप्रसिद्ध सूर्य मंदिर किस नदी के किनारे स्थित है? तो वह सतलुज नदी के किनारे स्थित है। हिमाचल प्रदेश में सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर स्थित है? तो वह कसौली में है, जो कि सोलन जिले में स्थित है। दरबार बागेश्वरी और बहार किसके प्रकार हैं? ये चाय के प्रकार हैं। सिरमौर राज्य की पुरानी राजधानी कहाँ पर स्थित थी? तो वह सिरमौरी ताल में स्थित थी। हिमाचल प्रदेश में सबसे बड़ा हवाई अड्डा कौन सा है और यह किस जिले में है? सबसे बड़ा हवाई अड्डा गग्गल हवाई अड्डा है, जो कि कांगड़ा जिले में स्थित है। उस गद्दन का नाम क्या था जिसने कांगड़ा के, जिसे कांगड़ा के राजा संसारचंद को प्यार हो गया था? तो उस गद्दन का नाम था नुखू, जिससे कांगड़ा के राजा संसारचंद को प्यार हो गया था। भूतनाथ मंदिर जो कि मंडी जिले में है, इसे मंडी के किस राजा के द्वारा बनवाया गया था? तो ये बनवाया गया था अजवर सेन के द्वारा, जिसने मंडी शहर का निर्माण किया है। मनाली का नाम किस पर रखा गया? तो वह ऋषि मनु पर, मनु ऋषि के नाम पर रखा गया मनाली का नाम। चंबा जिले में भेड़ प्रजनन फार्म किस स्थान पर है? तो वह सरोल में है। बिलासपुर नगर की स्थापना किसने की थी? तो वह दीपचंद ने की थी। रौरिक कला संग्रहालय हिमाचल प्रदेश की किस घाटी में स्थित है? तो वह कुल्लू घाटी में स्थित है। परमवीर चक्र से सम्मानित हिमाचल प्रदेश के पहले व्यक्ति कौन थे? तो वो थे मेजर सोमनाथ शर्मा। महमूद गजनवी ने कांगड़ा किले में कब लूटपाट की थी? तो वो की थी 1009 में। हिमाचल प्रदेश में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार कब बनी थी? तो वह 1977 ईस्वी में बनी थी। सुकेती फॉसिल पार्क किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो वह मार्कंडेय नदी पर स्थित है। हिस्ट्री ऑफ मंडी स्टेट नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो वो है मनमोहन सिंह। मैंने हिमाचल प्रदेश की प्रसिद्ध पुस्तक एवं उसके लेखक से संबंधित वीडियो भी बनाई है, उसका लिंक भी मैं वीडियो में दे दूंगा, तो आप उसे भी ज़रूर चेक करें, क्योंकि अक्सर क्वेश्चंस वहां से भी पूछे जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में। कांगड़ा का कौन सा राजा दीवान के नाम से प्रसिद्ध था? तो वो थे भीमचंद। फाग मेला हिमाचल में कहाँ पर मनाया जाता है? तो वो रामपुर शिमला में मनाया जाता है। पच्छाद विधानसभा क्षेत्र हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो वह सिरमौर जिले में है। हिमाचल प्रदेश में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है? तो वह धर्मशाला में होती है। कुगती वन्यजीव अभयारण्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो वह चंबा जिले में स्थित है। किस ब्रिटिश आर्किटेक्ट ने राष्ट्रपति निवास शिमला का डिजाइन बनवाया था? तो वह बनाया था हेनरी इरविन ने। बीरसेन को किस रियासत का संस्थापक माना जाता है? तो उसे सुकेत रियासत का संस्थापक माना जाता है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले का जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो वो है लाहौल स्पीति के जिले का। शोवासी आर्ट गैलरी किस स्थान पर है? तो वह अंद्रेटा में है, जो कि कांगड़ा जिले में स्थित है।
आधुनिक समय में मानक पर्वत को सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है? तो उसे जाना जाता है शिवालिक के नाम से। तो ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अगर वीडियो में कोई गलती हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि मैं उसे सुधार सकूं।